आपने कई नौकरी करने वाले लोगों को शादी या यात्रा, छुट्टियों या अपने परिवार के साथ समय बिताने आदि के लिए ऑफिस से छुट्टी लेते हुए देखा होगा। वे छुट्टी के लिए आवेदन करते हैं और फिर छुट्टी पर चले जाते हैं। भले ही वह व्यक्ति छुट्टी पर है, ऑफिस उसे किसी काम के लिए यह कहकर फोन करता है कि काम महत्वपूर्ण है। अनिच्छा से व्यक्ति काम करता है, लेकिन फिर छुट्टियों की मस्ती मिस कर देता है। कई लोगों को अपने परिवार को ईमेल या व्हाट्सएप आदि पर अपना काम खत्म होने तक इंतजार कराना पड़ता है। कई लोग अपनी छुट्टियों के दौरान ऑफिस के सहयोगियों द्वारा इस प्रकार की बाधा का सामना करते हैं। हालाँकि Dream 11 कंपनी इस समस्या का समाधान निकालने की कोशिश कर रही है। Dream 11 की स्थापना 2008 में Harsh Jain, Bhavit Seth ने की थी। संस्थापकों ने सोचा और एक नीति की घोषणा की। जब Dream 11 का कोई कर्मचारी छुट्टी पर जाता था तो उनके कुछ साथी उन्हें बार बार फोन करके परेशान करते थे। क्योंकि कर्मचारी छुट्टी पर है और मौज मस्ती कर रहा है, इसलिए इस तरह की calls उनके Holiday मूड को खराब कर देते थे। ये बदले में उत्पादकता को प्रभावित करता है और वे गलतियां करते हैं क्योंकि वे काम के मूड में नहीं होते हैं। कर्मचारी काम पर फोकस नहीं कर पाता है, डिस्टर्ब ना करना तो बेहतर है। दूसरा यह होगा कि ऑफिस कर्मचारी पर निर्भर हो रहा है। इस निर्भरता को रोकने के लिए संस्थापकों ने एक Unplug नीति के बारे में सोचा, जिसे Dream 11 Unplug का नाम दिया गया। प्लग इन का अर्थ होता है कनेक्ट करना, Unplug का अर्थ है डिस्कनेक्ट करना। इसी तरह जब कोई कर्मचारी साल में एक सप्ताह के लिए छुट्टी पर जाता है तो वह कंपनी के काम से Unplug या डिस्कनेक्ट हो जाता है। यह कर्मचारी पर निर्भरता को कम करने की कोशिश करने और कर्मचारी को परिवार के साथ आनंद लेने और समय बिताने के लिए है। इसका उद्देश्य अन्य कर्मचारियों को काम की जिम्मेदारी देना और किसी विशेष कर्मचारी पर निर्भरता को कम करना है। इसलिए उन्होंने ये समाधान निकाला और उसी की घोषणा की। यदि कोई सहकर्मी Unplug या छुट्टी के समय किसी कर्मचारी से संपर्क करता है तो उसे 1 लाख रुपए का जुर्माना देना होगा। कोई बहाना स्वीकार नहीं किया जाएगा क्योंकि बैकअप प्लान तैयार है और व्यक्ति को जुर्माना भरना ही होगा। सहकर्मी अपने किसी ऐसे सहकर्मी को फोन कर सकता है जो छुट्टी पर है और उसकी छुट्टियों के बारे में बातचीत कर सकता है। हालाँकि अगर कॉल काम से संबंधित है तो उसे 1 लाख रुपए का जुर्माना देना होगा। संस्थापक चाहते हैं कि कर्मचारी स्वतंत्र रूप से काम करे और एक दूसरे पर निर्भरता कम करे।
इसका उद्देश्य कर्मचारियों को उनकी छुट्टियों का आनंद लेने देना भी है। दिलचस्प है ना? क्या आप चाहते हैं कि आपकी कंपनी छुट्टी के दौरान आपको परेशान करना बंद करे? फिर उस समाधान का सुझाव दे जिसका पालन Dream 11 द्वारा किया जा रहा है। कुछ लोग कंपनी की बेहतरी के लिए इस सुझाव से सहमत नहीं होंगे। हमें अपने विचार कमेंट्स में बताइए।